अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, how are you? उम्मीद नहीं, यकीन है आप बिल्कुल ठीक होंगे, क्योंकि हमेशा की तरह मेरी दुआएं मेरे व्यूअर्स के साथ हैं और यकीनन आपकी दुआएं भी मेरे साथ होंगी। तो चलते हैं आज के टॉपिक की तरफ, लेकिन आज के टॉपिक को कंटिन्यू करने से पहले चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, ताकि आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो आज देखेंगे फ्यू, आ फ्यू और दा फ्यू के इस्तेमाल। सबसे पहले फ्यू, आ फ्यू और दा फ्यू का मीनिंग्स क्या होते हैं, इनका मतलब क्या होता है। इनका मतलब होता है थोड़ा, मिकदार में कम। सबसे पहले लेक्चर को कंटिन्यू करने से पहले तीन बातें आपने जहन नशीन कर लेनी हैं ताकि आपको आगे मज़ीद भी क्लैरिफिकेशन हो जाएगी। क्लियर? तो सबसे पहले फ्यू, आ फ्यू और दा फ्यू का इस्तेमाल हमेशा किया जाएगा काउंटेबल नाउन्स के साथ। अब काउंटेबल नाउन्स कौन से होते हैं? जिनको गिना जा सकता है, जिनका शुमार किया जा सकता है। मिसाल के तौर पर पेन, बॉयज़, स्टूडेंट, टॉयज़ वगैरह वगैरह। Number third point, few, a few और दा फ्यू के बाद जो भी नाउन आएगा वो हमेशा क्या होगा? प्लूरल। तीन बातें मैंने बताई। सबसे पहली बात यह है फ्यू, आ फ्यू और दा फ्यू हैं क्या? Adjective. Number two, few, a few और दा फ्यू को हमेशा किन के साथ इस्तेमाल किया जाता है? काउंटेबल नाउन के साथ। नंबर थ्री, फ्यू, आ फ्यू और दा फ्यू के बाद जो भी नाउन आएगा वो हमेशा होगा प्लूरल। तो चलते हैं इनकी डिटेल्स की तरफ। तो सबसे पहले है फ्यू। फ्यू का मतलब होता है इनसफिशिएंट, बहुत थोड़ा, ना होने के बराबर, और इसके मीनिंग्स को नेगेटिव सेंस में लिया जाता है। है ज़रूर मगर बहुत कम मिकदार में है, जो ना होने के बराबर है। Now look at an example, few insufficient, बहुत थोड़ा, ना होने के बराबर, और इसको नेगेटिव सेंस में लिया जाता है। तो first example, she has few pages, उसके पास चंद ही सफ़हात हैं। Now few इस्तेमाल किया गया और इसके बाद जो भी नाउन आया वो किस फॉर्म में है? प्लूरल फॉर्म में। क्लियर? उसके पास चंद ही सफ़ात हैं, मतलब क्या है? बहुत थोड़े हैं, हैं ज़रूर लेकिन ना होने के बराबर हैं। ये फ्यू का इस्तेमाल है। अब चलते हैं सेकंड एग्जाम्पल की तरफ। Few persons can keep secret, few का इस्तेमाल हुआ, उसके बाद जो भी नाउन आया वो किस फॉर्म में होगा? प्लूरल फॉर्म में। क्लियर? कैन कीप सीक्रेट, बहुत थोड़े लोग हैं जो राज रखते हैं। ये हकीकत भी है कि बहुत चंद लोग ही राज रखा करते हैं, यानी कि वो नेगेटिव सेंस में बात करता है। नाउ अब जब हम चलते हैं आ फ्यू की तरफ। आ फ्यू का मतलब होता है सफिशेंट, पॉजिटिव सेंस में इसके मीनिंग को लिया जाता है, और होता तो ये भी थोड़ा है लेकिन मिकदार में इतना होता है कि इसको शेयर किया जा सकता है। ये ना होने के बराबर नहीं होता, उससे ज़्यादा होता है लेकिन बहुत ज़्यादा नहीं होता, और इसको पॉजिटिव सेंस में लिया जाता है। Now look at an example, आ फ्यू सफिशेंट थोड़ा। क्लियर? पॉजिटिव मीनिंग है a few persons, a few का इस्तेमाल किया और उसके बाद जो भी नाउन आया वो प्लूरल फॉर्म में आ गया। राइट इंग्लिश करेक्टली, चंद ही लोग हैं जो इंग्लिश सही लिखते हैं, मतलब वो पॉजिटिव सेंस में बात करता है, ये नहीं कहता कि बहुत ही थोड़े हैं, ये कहता है चंद लोग हैं, बहुत थोड़े से ज़्यादा हैं, बहुत ज़्यादा भी नहीं, थोड़े लोग हैं जो इंग्लिश सही लिखते हैं। Clear? Now second example, I stayed Lahore for a few days. Few का आ फ्यू का इस्तेमाल हुआ और उसके बाद जो नाउन आया वो किस फॉर्म में था? प्लूरल फॉर्म में। मैंने लाहौर में चंद रोज़ ही क़याम किया। मैं ये नहीं कह सकता कि मैंने लाहौर में बहुत थोड़े दिन क़याम किया। थोड़े दिन का मतलब है बहुत से, बहुत थोड़े से ज़्यादा, लेकिन बहुत ज़्यादा भी नहीं, यानी कि वो पॉजिटिव सेंस में बात करता है, नेगेटिव की तरफ नहीं जाता। क्लियर? उसके बाद आ जाता है दा फ्यू का इस्तेमाल। दा फ्यू का मतलब है जो भी है सारे का सारा। क्लियर? मतलब कुल जो भी है, है वो थोड़ा, लेकिन वो सारे को काउंट करेगा। क्लियर? दा फ्यू जो भी है सारा। Clear? The few friends, the few का इस्तेमाल हुआ, उसके बाद जो नाउन आया वो किस फॉर्म में आएगा? प्लूरल फॉर्म में। तीनों में, फ्यू में, आ फ्यू में और दा फ्यू में नाउन जो इस्तेमाल होगा वो हमेशा प्लूरल होगा। हैज आर ऑल पुअर, उसके जितने भी दोस्त हैं सारे के सारे क्या हैं? गरीब। मतलब सब कुल की वो बात करता है, हैं वो थोड़े, लेकिन वो कहता ये है कि जितने भी उसके दोस्त हैं सारे के सारे क्या हैं? गरीब। क्लियर? सेकंड एग्जाम्पल है the few clothes they had, the few का इस्तेमाल हुआ, उसके बाद नाउन आ गया प्लूरल फॉर्म में, दे हैड वर रफ, उनके पास जितने भी कपड़े थे वो क्या थे? रफ। सारे के सारे कपड़े क्या थे? रफ। क्लियर? ये था द फ्यू और ये था आज का हमारा लेक्चर। लेते हैं bird eye view of today's lecture. आज हमने क्या पढ़ा? आज हमने देखा फ्यू, आ फ्यू और दा फ्यू, ये तीनों क्या हैं? एडजेक्टिव हैं। फ्यू, आ फ्यू और दा फ्यू को किसके साथ इस्तेमाल किया जाता है? सिर्फ और सिर्फ काउंटेबल नाउन्स के साथ। फिर हमने देखा फ्यू, आ फ्यू और दा फ्यू के बाद जो भी नाउन इस्तेमाल किया जाएगा वो हमेशा प्लूरल फॉर्म में होगा। क्लियर? फिर हमने देखा फ्यू का मतलब होता है इनसफिशिएंट और इसको नेगेटिव सेंस में लिया जाता है और इसका मतलब होता है बहुत कम, ना होने के बराबर। फिर हमने देखा आ फ्यू, आ फ्यू का मतलब होता है सफिशिएंट, काफ़ी, पॉजिटिव सेंस में इसको लिया जाता है। उसके बाद हमने डिस्कस किया दा फ्यू को। दा फ्यू का मतलब होता है कुल, सारे का सारा, होता तो ये भी थोड़ा है लेकिन इसमें सबको शामिल किया जाता है। दुआ में याद रखिएगा, अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा। टेक केयर, बाय बाय, अल्लाह हाफिज़।